आइए, मैं चाहता हूं हम सब ओपन करेंगे सेकंड कुरिन्थियों चैप्टर 11, दूसरा कुरिन्थियों और उसका 11 अध्याय। सबने ओपन किया? Third word, second कुरिन्थियों चैप्टर 11 वर्स 3। ध्यान दीजिए। मैं डरता हूं जैसे सांप ने अपने चतुराई से हवा को बहकाया, वैसे ही तुम्हारे मन उस सीधाई और पवित्रता से जो मसीह के साथ होनी चाहिए कहीं भ्रष्ट न हो जाए। बताइए, ये घटना कभी की है? आप बिलीव कर रहे हैं? पॉल एक चर्च को उस टाइम पे 4000 साल पहले की बात लिख रहा है। 4000 ईयर पहले वो उनको कुछ बता रहा है क्या हुआ था। मैं बहुत डिटेल्स में आपको समझाऊंगा आज, ताकि आप इस मैसेज को समझ पाओ। Another Jesus, another gospel, another spirit. ध्यान दीजिए, अब बाइबल मुकद्दस ये कहती है कि परमेश्वर ने इस पृथ्वी, आकाश और जो कुछ समुद्र के अंदर है, परमेश्वर ने हमें पृथ्वी दी है, पानी उसने मछलियों को दिया, आसमान उसने परिंदों को दिया। और बाइबल बताती है कि परमेश्वर ने इन सबको बनाया। और जानते हैं, the Bible says, जिस मट्टी से परमेश्वर ने हमें बनाया, उससे मट्टी से उसे जानवरों को भी बनाया। और बाइबल ऐसा बताती है कि सब कुछ बनने के बाद, ध्यान से सुनिएगा, सब कुछ सुनने के बाद वचन ऐसा कहता है कि परमेश्वर ने आदम को एक जगह पर रख दिया। आप जानते हैं उसके बाद प्रभु ने एक काम किया था वहां पर। परमेश्वर चाहता था कि आदम किसी के साथ संगति करे। आप बिलीव कर सकते हैं आदम के पास कुत्ता भी आया था।
पर आदम को अच्छा नहीं लगा। बिल्ली भी आई थी, अच्छी नहीं लगी। इवन शेर भी आया था, अच्छा नहीं लगा। जब परमेश्वर ने देखा कि ये किसी से मेल नहीं खाता, आजकल आप देखते रहेंगे बहुत सारे घरों में डॉग्स हैं, कैट्स हैं। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, एक हद तक ठीक है, पर क्या वो आप उनके साथ संगति कर सकते हो? एक हद तक ठीक है, चलिए आप में से कुछ लोगों को कुछ एनिमल लवर्स होते हैं जो अपने घर में अलग अलग रखते हैं। मैं घर में गया था, वहां कुत्ता था, बिल्ली थी, व्हाइट चूहा था, बर्ड्स थे। मैंने लास्ट में पूछा घर है रानी बाग है? <laughs> हाँ, ट्रस्ट मी, एक घर में सब थे। तो मैंने उनको बोला सांप भी नहीं है अभी यहां पर, सांप रखो। और मैंने उनको बोला लायन रखो। और मैंने बोला वो जो एक लंबा आता है ना, इसकी मुंडी बहुत ऊपर रहती, जिराफ, मैंने बोला जिराफ भी रखो, टेरेस पे रखो उसको। तो वो हंस रहे थे। <laughs> मैंने बोला यार बैठने की जगह नहीं है तुम्हारे घर में, कोच पे कुत्ता बैठा है, वहां पर बिल्ली बैठी है और वहां व्हाइट चूहा है वगैरह वगैरह। तो मुझे लगा जू पे आ गया हूं मैं जैसे। तो <clears throat> सब लोग रखते हैं, कुछ लोग और बहुत लोग रखते हैं। आदम के पास सब कुछ लेकर आया परमेश्वर, पर किसी भी जानवर से उसका मैच नहीं हुआ। आप जानते हैं हमारी पढ़ाई में ऐसे हमको बताया गया है कि इंसान पहले बंदर था, बंदर से इंप्रूव होके इंसान बना। एक बच्चा पढ़ के आया था, याद है ना आपको, घर से पढ़ के जब माँ के पास गया, बोला माँ मैंने स्कूल में सीखा हम पहले बंदर थे। बोला नहीं नहीं बेटा, गलत सिखा रहे हैं। बाप के पास गया, बोला पापा हम बंदर थे। बोला हाँ बंदर थे। बच्चा कंफ्यूज हो गया कि माँ बोल रही है हम नहीं थे, बाप बोलता है हम थे, ये है क्या? फिर वो माँ के पास जाके बोलता है मम्मी पापा तो बोलता है हम बंदर थे। तो माँ ने बहुत ही स्मार्ट आंसर दिया, बेटा उसने तेरी अपनी स्टोरी बताई, मैंने अपनी स्टोरी बताई। <laughs> वो बंदर ही था एक्चुअली, बंदर से इंसान बना है, लेकिन मैं इंसान ही थी। <laughs> And you know the Bible says, परमेश्वर का वचन कहता है कि परमेश्वर ने आदम को जब एक एक करके मिलाया तो कुछ मैच ही नहीं हुआ। तब प्रभु ने यह डिसाइड किया कि अब मैं इसके लिए एक स्त्री बनाऊंगा। और बाइबल ऐसा बताती है कि प्रभु ने उसके लिए पहले मर्द नहीं ली, उसके लिए प्रभु ने उसकी हड्डी निकाली। बोलिए हड्डी। बाइबल ऐसा बताती है कि परमेश्वर ने पसली की हड्डी निकाली। बोलिए पसली, पसली से कहते हैं।
किसे कहते हैं? इस प्लेस को। यहां से प्रभु ने उसकी पसली निकाली। परमेश्वर बहुत ही बुद्धिमान परमेश्वर है, वो बहुत अच्छे से जानता है कि एक्चुअली चीजों को कहां से निकालना चाहिए। आपको पता है आजकल देखो झगड़ों के अंदर क्या क्या सुनना पड़ता है, तू ऐसा तू वैसा, लेकिन एक वजह से हम थोड़े बच गए हैं आज। जरा सोचिए पीटर भाई, अगर परमेश्वर आदम के हड्डी सर से निकालता, सर से, तो हर झगड़े में औरत क्या कहती? ए आवाज नीचे, मैं सर से आई हूं। और जरा सोचिए अगर प्रभु हड्डी को यहां से निकालता पैर से, तो आप लोग झगड़े में क्या बोलते? तू मेरे पैर के नीचे आई है। आप जानते हो परमेश्वर ने उसे पसली में से निकाला सिर्फ एक बात शो करने के लिए कि तुम दोनों इक्वल हो। बहुत सारे लोग बहनों को डीमोटिवेट करते हैं। भाइयों, मैं इनको डीमोटिवेट नहीं कर रहा हूं, लेकिन मैं आपको एक सच बता रहा हूं। आप जानते हो खुदा के साथ संगति करना, यह बात हमको परमेश्वर के वचन में किसी भाई नहीं, सबसे पहले किसी बहन के द्वारा सिखाई गई है, मरियम। Do you know? Hey Martha, देख मरियम को, उसने वो भाग चुना है जो उसे छीना नहीं जाएगा। परमेश्वर के वचन को सुनना, ये पहली बार हमें किसी भाई के द्वारा नहीं, एक बहन के द्वारा सिखाया गया है। It's a privilege. तो कोई भी किसी भी बहन को डीमोटिवेट ना करे कि आप ये नहीं कर सकते हो, आप वो नहीं कर सकते हो। मैं आपको कहना चाहता हूं, अगर परमेश्वर को अंत के दिनों में अगर कोई जेंट्स नहीं मिलाना, तो वो बहनों का भी उपयोग कर सकता है, और वो करता भी है आज भी। आप देखिए इतिहास रहा है, बहुत सारी बहनों को परमेश्वर ने इस्तेमाल किया है। आप जानते हो जब परमेश्वर ने देखा कि अब आदम के साथ कोई मैच नहीं कर रहा, तब जानते हो परमेश्वर ने क्या कहा? उसे यहां से निकाला और परमेश्वर ने उसको एक नाम दिया, और वो नाम था सहायक। मैं आप सारी बहनों से पूछना चाहता हूं, क्या आप अपने पति की सहायक हैं? बोलिए, आप उसके बोन हैं कि बोन कैंसर हैं? कुछ बहनें, मैं आपको सच कहता हूं, अपने पति के लिए बोन कैंसर है। ट्रस्ट मी, बिल्कुल ऐसा है, बिल्कुल ऐसा है। मैं आपको पूछना चाहता हूं, आपको अपनी कॉलिंग पता है? आप अपने पति को अपने अधीनता में रखना चाहते हो कि आप अपने पति के अधीनता में हो?
ठीक है, अभी इतने स्पिरिचुअल तो कोई भी नहीं है कि आप में कोई अपने पति को सवेरे सवेरे कहे स्वामी ब्रेड बटर के ऑमलेट। मुझे पता है कोई भी पत्नी यहां पर ऐसा स्वामी सारा की तरह इतना तो कोई भी स्पिरिचुअल कहानी ऐसा है कलीसिया में कि आप उठो और आप उसके बेड के सामने खड़े हो जाओ और जैसे वो आंखें मलते मलते उठ रहा है और आप उसको बड़े प्रेम से बोलते हो स्वामी omelette, bread butter, poha, what you want. ऐसा तो कोई है नहीं यहां पर, पॉसिबल ही नहीं है। ठीक है, मैं आपसे पूछता हूं, क्या एटलीस्ट आप उससे इज्जत से बात करते हो? एक बहन अपने पति को हमेशा AGOG बोलती थी, तो मैंने बोला सिस्टर ये AGOG मैं बचपन से सुनते आया हूं, लेकिन इसका अर्थ क्या है? बोला मत पूछो। मैंने बोला नहीं मुझे जानना है। बोला ये शॉर्ट फॉर्म है, ए गधे ओ गधे। मैंने बोला बहन तू पौना मर्द है, 75% जेंट्स है तू। आजकल बहुत सारे भाई लोग अपनी वाइफ को ऑनर नहीं करते और बहुत सारी बहनें अपने पति को ऑनर नहीं करती। मुझे एक बात बताइए, आपको डर नहीं लगता कि आपकी प्रेयर्स का आंसर रुक जाएगा? Lack of respect. आप कभी कभी कुछ लोगों से बात करोगे ना, आपको फील होगा ये सेंसिटिव नहीं है बात करने में। तो मैं क्या करूं? कभी कभी तो मैं क्या करूं, हस्बैंड कुछ बोलता है ना, ये तो मैं क्या करूं। Some people, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो टॉक करने की सेंसिटिविटी खो चुके हैं पूरी तरह से। उनको पता भी नहीं है कि एक्चुअली how to talk. मैं आपको सच कहता हूं, the Bible says जो वचन में नहीं चूकता वही तो सिद्ध मनुष्य है। ये वो वचन नहीं है, ये इसकी बात नहीं। जो टॉक करने में लिखा है, जो टॉक करने में परफेक्ट है वही तो परफेक्ट है। मैं आपसे सबसे पूछना चाहता हूं, पति पत्नियों से, कैसा बिहेवियर है आपका एक दूसरे के साथ? क्या आप बहनों को यह पता है कि आप एक्चुअली अपने हस्बैंड के हेल्प के लिए हो? और क्या आप भाइयों को पता है कि ये आपकी पसली है, इक्वल है आपके साथ? परमेश्वर ने आदम को अलग कर दिया और जानते हैं उसके से हड्डी निकाली। आप में से कितने लोग ये बात जानते हैं आदम को सुलाया क्यों गया? उसे सुलाया गया, हड्डी निकाली गई, बनाया गया। उसके बाद परमेश्वर ने क्या किया? उसे दी। अब सुनिए, बहुत ध्यान से सुनिएगा इस बात को। बेटा वहीं बैठ जाओ, कहां पर? वहीं बैठ जाओ, वहीं बैठ जाओ।
लिसन, बाइबल ऐसा बताती है उसके बाद परमेश्वर ने उन्हें एक गिफ्ट दी, परमेश्वर ने उन्हें घर दिया। आप जानते हो प्रभु ने उनके लिए काम दिया, प्रभु ने उनके लिए फ्रूट्स रखे। आप में से कितने लोग ये बात जानते हैं परमेश्वर ने उनको घर दिया, परमेश्वर ने उनके खाने के लिए फल दिए और प्रभु ने उनके लिए काम रखा था। रोटी कपड़ा मकान उत्पत्ति में ही सॉल्व कर दिया गया था। परमेश्वर ने उनके लिए काम भी रखा था कि वो काम करें। और आप जानते हैं जब परमेश्वर ने वहां पर काम दिया, उनको रख दिया, और याद रखना सबसे पहले परमेश्वर ने कोई काम बनाया था तो वो था किसानी, कुर्मी, खेती, फार्मर बनाया था उससे पहले इंसान को, वो खेती करते थे। और जानते हो वचन क्या कहता है, एक टाइम ऐसा आया जब परमेश्वर ने उनको वहां पर रख दिया। रखने के बाद आप जानते हो इससे पहले ही शैतान गिरा दिया गया था अपने एक तिहाई स्वर्गदूतों के साथ। और जब परमेश्वर एवरी सिंगल डे स्वर्ग से नीचे उतरता था आदम और हवा से मिलने, ये चीज devil every single day observe करता था कि ये रोज नीचे आता है, रोज इस गार्डन में जाता है, रोज इनके साथ बैठता है। वो समझ गया एक्चुअली ये इनसे प्यार करता है, इसीलिए उसने परमेश्वर को वो हार्म कर नहीं सकता। आप जानते हो परमेश्वर डेविल किसी बिलीवर को हार्म नहीं कर सकता, पॉसिबल ही नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है। क्या कहती है बाइबल? अय्यूब पे अटैक करने से पहले उसे पूछा था क्या मारूं? आप ट्रस्ट करेंगे शैतान को आपको टच करने का अथॉरिटी नहीं है। अब वो जानता है कि आपको टच करने की अथॉरिटी नहीं है, अब वो क्या करे? अब वो जानते हैं क्या करता है, अब वो किसी और के द्वारा आपको इरिटेट करने की कोशिश करता है। वो जानता है कि वो डायरेक्ट नहीं आ सकता, पकड़ो घर के अंदर एक कमजोर व्यक्ति को और उसको इरिटेट करो। वो आपके पास कभी भी डायरेक्ट नहीं आ सकता, उसकी औकात भी नहीं है इतनी कि वो आपके सामने आपको डराए। अब वो कहता है कि प्रभु इसने मुझे मना करके रखा है कि मैं इसकी चर्च को टच नहीं कर सकता, अब एक काम करता हूं, पकड़ते हैं किसी को। आपने देखा होगा कहां पर भी बाइबल के अंदर jesus को डेविल ने डायरेक्ट इरिटेट नहीं किया, हमेशा फरीसियों के थ्रू। इवन अय्यूब की किताब पढ़िए, वो उसको डायरेक्ट कभी कुछ नहीं कर पाया, लेकिन उसको परमेश्वर अय्यूब के लिए कहता है इसके सारे परिवार को ले ले, तू खत्म कर दे। और वो करता भी है, 10 के 10 बच्चे एक दिन में खत्म हो गए। सोचो उस बाप की हालत के उसके 10 बच्चे उसके सामने डे वन पे कॉफिन में पड़े हुए थे। लेकिन जानते हो कभी उसकी पत्नी को उसने कुछ नहीं किया। एक दिन उसकी पत्नी आके उसको कहती है अय्यूब, बोलता है यस, क्यों जिंदा है तू? पहले काम कर, इसको गाली दे, पहले इसको कोस और उसके बाद मर जा।
जानते हो अय्यूब क्या कहता है? हे मूढ़ स्त्री। इंग्लिश बहुत ब्यूटीफुल है। ओ फूल लेडी, प्रभु ने दिया, प्रभु ने लिया, प्रभु का नाम धन्य है। जानते हो अय्यूब जान गया कि एक्चुअली कौन बात कर रहा है। शैतान ने हर एक को खत्म कर दिया सिवाय उसकी पत्नी को, क्योंकि शैतान जानता था अय्यूब को मारने के लिए ये चाहिए। कई बार शैतान आपको कभी डायरेक्ट टच भी नहीं कर सकता। वो एक पर्सन को पकड़ेगा जो ऑलरेडी वीक है, जो खुदा से दूर है, जो चर्च में आके भी यहां वहां देखता रहता है, बस यहां वहां देखेंगे ये क्या बना है वो क्या बना है। ऐसे लोग को वो पकड़ता है और पकड़ने के बाद वो आपको इरिटेट। एक्चुअली शैतान चाहता था अय्यूब मरे, पर परमेश्वर ने उसको इजाजत नहीं दी थी। अब वो उसे मारे कैसे? बहुत बार भाई डेविल आपको डायरेक्ट टच नहीं करेगा, किसी व्यक्ति के द्वारा आएगा। इसीलिए पॉल कहता है हमारी लड़ाई मांस और लहू से नहीं है, परंतु उन अंधकार की शक्तियों से है जो आकाश में है। और आप जानते हो बाइबल ऐसा बताती है कि एक टाइम ऐसा आया जब उसे डिसर्न कर लिया आखिर के यार इनका आपस में कुछ नाता है, खुदा का और इन दोनों का। और एक दिन बाइबल ऐसा बताती है कि वो एक सांप के अंदर गया। कई लोग कहते हैं ब्रदर शैतान सांप में चला गया। यस, न्यू टेस्टामेंट में सुअरों में भी चला गया था। एक आदमी ने पूछा मुझसे, भाई सुअरों में चला गया, ये कैसी बात है, प्रभु कितना तुम्हारा यह है। मैंने बोला धन्यवाद कर, सुअरों में गई तो तेरे अंदर आती। बोला अरे हाँ। मैंने बोला प्रभु का धन्यवाद कर, सुअरों में गई। प्रभु को पता था इनको यहां पर छोड़ दिया पूरे गांव को पजेस कर लेंगे ये लोग। प्रभु ने कहा जा पिक्स में जा, मेरे बच्चों को कुछ मत करना। What a God we have, क्या परमेश्वर है हमारा। जरा सोचो, उसे सुअरों में नहीं डाली होती तो एक एक तो इधर ही पड़ी रहती हमारे अंदर। मैं प्रार्थना करता अब हिलते। कितने लोगों ने कभी दुष्ट आत्माओं से इंटरव्यू लिया है? निकालने के लिए गए कभी आप दुष्ट आत्मा? कितने लोग गए दुष्ट आत्मा निकालने के लिए? हाथ उठाइए। 1 2, बहनों में से 3 4 5 6 7, अरे इतनी <laughs> वाह। वहां पर जाके क्या करते हैं आप? कहां से आई है? मैं इधर बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में रहती थी। उससे पूछते कहां से आई है, <laughs> जैसे वो अंधेरी वेस्ट में रहती है। आपका नाम क्या है? मेरा नाम मिस जूली है।
और सब पूछने के बाद वो आपको ये कहेगी, सुन निकालने आई है, मैं इंटरव्यू लेने आई है। दुष्ट आत्मा से बात क्यों करते हो? कितने लोगों ने यह वचन पढ़ा है? यीशु ने उन्हें बोलने नहीं दिया और कहा निकल यहां से। डीमन से कोई बात करने की कोशिश मत करो, उनको बोलो तू कौन है क्या है जानने की जरूरत नहीं है, निकल यहां से, भाग यहां से। अनिल हूं, सुनील हूं, कुमार हूं, ये हूं, वो हूं। एक का तो नाम बताया उसने मुझे, मैंने इससे एक डीमन से मैंने बाय मिस्टेक नाम पूछ लिया, आप कौन हो? मैं अनिल हूं। आप बिलीव करो मैं 3 महीना अनिल को ढूंढ रहा था, उनके खानदान में पहुंच गया, भाई आपके अनिल कौन है? अनिल तो कोई है नहीं। और अनिल को ढूंढो, अरे अनिल मिल भी गया तो क्या होगा? एक ही चीज कहनी है, एक ही चीज, I am the servant of the living God, मैं जीवित परमेश्वर का दास हूं, निकल यहां से। और अगर वो हिलती नहीं है तो ये मत सोचो कि वो नहीं गई, आपने बोला है, उसे जाना है। This is our belief, ये हमारा बिलीव है। The Bible says शैतान एक सांप में गया और आराम से चढ़ के उससे, जानते हो किससे बात की? उससे देखा कौन है जो बहुत इमोशनल है। इमोशनल लोग जल्दी अटकते हैं ना, विजडम वाले कहां अटकते हैं? इसलिए वुमेन को कहा गया है don't be emotional, के भावना तक मत बनिए, बुद्धिमान स्त्री घर को बनाती है। उसे बहुत, मुझे लगता है कि उसने पूरी तरह से इस बात को सर्च किया कि इन दोनों में इमोशनल कौन है। आप जानते हो इमोशनल लोग कैसे होते हैं? जहां से प्यार मिला वहां बह जाएंगे, इसको कहते हैं इमोशनल। आपको किसी ने थोड़ा प्यार दिया, आप भूल ही गए कि आप कौन हो। आप मैरिड हो, अनमैरिड हो, ये हो वो हो, सामने वाला कौन है आपको पता भी नहीं है, रिश्तेदार है वो है, एक्सट्रीम में बह जाते हैं। इसे कहते हैं इमोशनल व्यक्ति। लेकिन वाइस व्यक्ति, मैं आपसे पूछना चाहता हूं जवान बहनों से, अगर एक लड़का आपके सामने आए और आप देख रहे हो कि वो आपसे फ्रेंडशिप करने में बहुत घाई कर रहा है, अगर उसने अपना पैर एक्सेलेरेटर पे इतना फास्ट रखा है कि फ्रेंडशिप हो जाए, तो मुझे बताइए आपका पैर किस चीज पे होना चाहिए? ब्रेक पे? आप मुझसे पूछो, भाई आपका नाम क्या है? suraj premani. भाई आपकी उम्र 33 34। भाई आप क्या खाते हो? मैं आपको नहीं बताऊंगा, हमारी कुछ लिमिट्स हैं।
कभी कभी लोग रिप्लाई न करें ना, इससे भी समझ जाओ कि एक्चुअली आप नॉनसेंस क्वेश्चंस कर रहे हो। Be wise. मैं कई बार लोगों को रिप्लाई नहीं करता हूं और फिर वो मुझे बोलते हैं ना, आप रिप्लाई क्यों नहीं करते हो? मैंने कहा बी वाइस, समझो आप नॉनसेंस चीजें पूछ रहे हो। आप जानते हो हमेशा डेविल इमोशनल लोगों को पकड़ता है, वाइस लोगों को नहीं पकड़ पाता है वो। क्यों बाइबल ऐसा बताती है कि उसने पतरस को पकड़ा कि यीशु को इरिटेट करे एक बार, कभी जीसस को कैच नहीं कर पाया। जीसस ऑल विजडम, यीशु के पास बुद्धि होती थी। जानते हो इमोशनल और वाइस मैन में क्या फर्क होता है? इमोशनल व्यक्ति बिल्कुल नहीं सोचता, वो कर देता है। वाइस व्यक्ति जानते हैं क्या बोलेगा? 1 वीक चाहिए मुझे, मैं प्रे करूंगा। जरा सोचिए, वो जान गया कि एक्चुअली इन दोनों में से इमोशनल कौन है। वो सीधा हवा के पास जाके कहता है, क्या ये सच है कि प्रभु ने कहा है कोई फल मत खाना? हवा उससे कहती है नहीं, ऐसा नहीं है, हम सब खा सकते हैं, लेकिन एक है जिसको हम खा भी नहीं सकते और जिसको हम छू भी नहीं सकते। अब मुझे बताइए, प्रभु ने यह कहा था कि छूना भी मत? प्रभु ने सिर्फ कहा था खाना भी मत। अब देखो बातों में एडिंग कर रही है। होते ना कुछ लोग ऐसे भी, थोड़ी सी बात को इतना च्युइंगम की तरह खींच के आपके लिए ऐसा बोल के गए, आपके लिए ऐसा बोल के गए, आपके लिए ऐसा बोल के गए, आपके लिए ऐसा बोल के गए हैं। ये लोग हवा की सच्ची संतान है। <laughs> कौन है? सच्ची संतान। जैसे मेरी आदि माता थी वैसे मैं हूं, बिल्कुल मैं उसको फॉलो करती हूं। याद रखिए, किसी का घर अगर टूटा और उसने आपको बद्दुआ दी, वो लगेगी। That is the Bible says don't curse. Bible सिखाती है श्राप मत दो। कभी भी याद रखना, अगर आपने किसी को ओवर लिमिट परेशान किया और उसके अंदर से कुछ निकला, आप प्रॉब्लम में आओगे। Because the Bible says खुदा कर्स नहीं करेगा। लेकिन याद रखना, इन the new testament में ऐसा लिखा गया है किसको श्राप मत दो। मैं प्रभु को कह रहा था, प्रभु आप कहते हो श्राप मत दो, लगता है? यस, लग सकता है। वो तुम्हारी सक्सेस रुक सकती है, तुम्हारी बातें बिगड़ सकती है। एंड you know उसके बाद क्या हुआ? The Bible says हवा को शैतान कहता है नहीं नहीं कुछ नहीं होगा, बिंदास खाओ, कुछ नहीं होगा, it's okay. और बाइबल बताती है कि उसने ट्रैक होके वहां से उसको लिया, बाइट किया और उसके बाद वो कहती है आदि कम। आदम का पेट नेम था वो आदि। <laughs> <laughs> आदि कम। और आदम वहां पर जाता है, बोलिए बोलिए बोलिए, और उसको बोलती है अरे क्या मस्त मजा हुआ यार, बड़ा पाव खा, ईट समथिंग। और वो भी खाता है। जैसे वो खाते हैं वे नंगे हो जाते हैं। और उसके बाद स्टार्ट हुआ डिक्लाइन। जरा सोचिए, अगर शैतान हवा को यह कहता इसे खाने के बाद तुम नंगे हो जाओगे, तेरा छोटा बेटा तेरे बड़े बेटे को मार देगा, ये होगा वो होगा, आप मुझे बताओ हवा खाती? आप जानते हो हमेशा डेविल की छोटी सी मिठास के पीछे बहुत बड़ी कड़वाहट भी रहती है। एक परमेश्वर के जन ने कहा जब परमेश्वर प्याला दे तो वो थोड़ा कड़वा होगा लेकिन बहुत मीठा होगा बाद में, पर शैतान अगर कोई प्याला पिलाए तो प्याला बहुत मीठा होगा लेकिन अंत में कड़वाहट ही मिलने वाली है। इस पल उस समय वो वहां से अलग हो गए। अब ये जो पूरी स्टोरी मैंने आपको बताई, ये सेम स्टोरी पौलुस यहां पर कुरिन्थियों की कलीसिया को कहता है, मैं डरता हूं कि जैसे सांप ने अपनी चतुराई से हवा को बहकाया, वैसे ही तुम्हारे मन उस सीधाई और पवित्रता से जो मसीह के साथ होनी चाहिए कहीं भ्रष्ट न हो जाएं। वो सेम चीज छोटी सी बात में कहता है कि मैं तुम्हें कुछ समझाना चाहता हूं। आज से बहुत साल पहले एक सांप आया, उसने उनकी पवित्रता को भ्रष्ट कर दिया। अब वो हमारे लिए नए नियम के विश्वासियों के लिए जानते हो क्या कहता है? अब मैं डरता हूं कि तुम्हारे मन में जो सीधाई और पवित्रता प्रभु के साथ होनी चाहिए कहीं भ्रष्ट न किए जाए। अब मुझे बताइए, इस चर्च के अंदर कोई सांप आएगा कि ऐसे कर्टन के ऊपर बैठा रहे और आपको बोले इसको मार, इसको पीट, इसको गाली दे? नहीं आएगा ना? आप बिलीव करते हो ना? पर आप जानते हो उसके नेक्स्ट वर्ड में पौलुस एक्चुअली हमें समझाता है कि जैसे ओल्ड टेस्टामेंट में एक सांप ने उन्हें भ्रष्ट किया, अब न्यू टेस्टामेंट में चर्च कैसे भ्रष्ट होती है। ब्रदर नेक्स्ट वर्ड, हैरान हो जाएंगे आप सुन के। यदि कोई तुम्हारे पास आकर किसी दूसरे यीशु, अनदर jesus का प्रचार करे जिसका प्रचार हमने नहीं किया, या कोई और आत्मा, अनदर स्पिरिट जो पहले न मिला था, और कोई और सुसमाचार, अनदर गॉस्पेल, दूसरा यीशु, दूसरा आत्मा, दूसरा सुसमाचार। बोलता है पौलुस के जैसे ओल्ड टेस्टामेंट में सांप ने हवा को बहकाया, वैसे ही न्यू टेस्टामेंट में यह प्रचार लोगों को स्पॉइल करेगा। ब्रदर मैंने कोई इमेज दी थी लगाने के लिए कल, अब मैं सीधा आपको फोकस यहां करवाना चाहता हूं कि actually another Jesus, another spirit, another gospel, ये है क्या?
किस तरह से पुराने नियम के अंदर सांप ने हवा को बहका दिया, और न्यू टेस्टामेंट में पॉल कहता है ये तीन चीजें हैं जो कलीसिया को पवित्रता से निकाल के एक ऐसी कलीसिया बना सकती है जो एक हार्लेट कहला सकती है। जानते हो कुरिन्थियों में लिखा है, सॉरी याकूब में लिखा है, हे व्यभिचारिणियों। आप जानते हैं ये क्या है? सुनिए, ध्यान दीजिए। आज के बाद है ना, हमेशा आपको समझ में आएगा मुझे किसको सुनना चाहिए और किसको नहीं सुनना चाहिए। बाइबल मुकद्दस ऐसा कहती है, एक समय था जब परमेश्वर के लोग कनान से इज़राइल, मिस्र से निकल के कनान जा रहे थे। जानते हो वहां पर क्या हुआ? प्रभु ने मूसा को कहा था जब तू उनको निकाल के लाए ना तो उस पहाड़ के नीचे ठहरना। जब मूसा ऊपर गया तो जानते हैं वहां पर क्या हुआ? वहां पर 10 आज्ञाओं को लाने में 40 दिन लग गए थे। 40 days for 10 words। 10 वचनों को पट्टियों पर लिखने में 40 डेज लग गए थे। नीचे पब्लिक खड़ी हुई थी, नीचे पब्लिक जैसे खड़ी हुई थी। और जानते हो इस पब्लिक के पास एक चीज थी, इनके गले में, इनके नथनों में, इनके कानों में गोल्ड ही गोल्ड था, क्योंकि ये वो लोग थे जो मिस्र से बहुत सोना लेके निकले थे। अब ये लोग देखिए, मूसा ऊपर गया है, एक लीडर ऊपर है, एक लीडर नीचे खड़ा है जिसका नाम है हारून। और जानते हो हुआ क्या? जब 40 दिन हो गए तो हर एक को एक बात का शक हुआ कि शायद मूसा मर गया है, अब ये वापस नहीं आएगा। तब जानते हो उन्होंने क्या किया? उन्होंने हारून के पास जाके कहा, एक काम कीजिए, हम आपको अपना सोना उतार के देते हैं, उसकी एक मूर्ति बनाइए और वो मूर्ति हमारे आगे आगे चल के हमें रास्ता दिखाए। और जानते हो हारून ने क्या किया? आप बिलीव कर सकते हो, हारून मूसा से बड़ा था, मोसेस 80 का था, 83 का था। सब लोगों ने अपना गोल्ड उतार उतार के हारून को दिया और हारून ने वहां पर बैठ के सबसे पहले गोल्ड को पिघलाया, पूरा आग में गर्म किया और उसके बाद उन लोगों ने एक काफ बनाया। The Bible says उन्होंने एक बछड़ा बनाया और बछड़ा बनाने के बाद जानते हो क्या किया उन्होंने? उस मूर्ति को आगे रखा और जैसे उन्होंने आगे रखा वो लोग कहते हैं यह वह देवता है जो हमें मिस्र से निकाल ले आया। जब प्रभु ने यह बात देखी ऊपर से, प्रभु मूसा को कहता है झट उतर जा, तेरे लोग बिगड़ गए, इनके अंदर पेशेंस नहीं रहा है, अब ये बिल्कुल बिगड़ चुके हैं अब। और मूसा जैसे नीचे आता है, और आप जानते हो मूसा इतना गुस्से में आ गया कि मूसा ने उन दो पट्टियों को, टैबलेट्स को लेके इतना जोर से फेंका कि वो ब्रेक हो गई। आगे चल के खुदा ने उसे वापस बना के दी दूसरी। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या आप इन दिनों में ऐसे लोग देख रहे हो कि आपको जो खुदा चाहिए वो सेम खुदा आपको बना के देते हो, सेम। मैं ऐसे प्रचारक भाइयों को जानता हूं जो अपने कलीसिया में सिर्फ और सिर्फ चंगाई का प्रचार करते हैं। प्रभु में आओ आप चंगे हो जाओगे, प्रभु में आओ ये होगा वो होगा। और कुछ लोग ऐसे भी रहते हैं, so cunning. मैं यहां देख रहा हूं, यहां पर कुछ लोग हैं, उन्हें बहुत पेट में दर्द है, 500 लोग हैं, एक दुख नहीं हुआ। बोली अभी मैं आप में से यहां पर किसको बोल दूं, यहां पर कोई है जिनको पैरों में दर्द है, भाई 2 घंटे से बैठ के पैर में दर्द नहीं होगा तो और क्या होगा? So clever preaching. कई लोग ऐसे खड़े हो जाएंगे। इवन मैंने इन दिनों में देखा कि कुछ प्रचारक भाई जानते हो नंबर बता रहे, mobile number, PO box number, ये नंबर वो नंबर। अरे इससे क्या होगा? सब कुशल है, सब कुशल है, सब कुशल है। यिर्मयाह के समय लोग कहते थे, और प्रभु उनको कहता है कुछ भी कुशल नहीं है, सब बिगड़ा हुआ है, घर में लड़ाई झगड़े चल रहे हैं और कलीसिया में सब कुशल है, सब कुशल है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या कहीं ऐसा तो नहीं है कि इस मीटिंग को अटेंड करने के बाद आप किसी यूट्यूब पे किसी ऐसे व्यक्ति को सुन रहे हैं जो वही बातें कहता है जो बिल्कुल आपको चाहिए? मैंने उस दिन रिपेंटेंस प्रीच किया था चर्च में। मैं जब बाहर निकल रहा था, एक बहन मिली मुझे, और जानते हो मुझे क्या बोलती है? बोलती है आप ऐसा स्टैंडर्ड प्रीच कर रहे हो जो कोई चल ही नहीं सकता। एक्चुअली इसको हर्ट हुआ किसी चीज को लेकर कि सह हम रहे हैं और ब्रदर बोल हम सुधरने भी हमको बोल रहा है। कुछ लोग ऐसे होते हैं, फेडअप हो जाते हैं। कुछ लोग सोचते हैं, मुझे एक्चुअली उनकी बात समझ में आ गई, वो बहन कुछ बर्दाश्त कर रही थी अपने लाइफ में, और जब उसने ये संदेश सुना कि ब्रदर हमें ही चेंज होने के लिए बोल रहा है इतना सहने के बाद भी, तो उन्होंने मुझे बोला ब्रदर आपका स्टैंडर्ड बहुत ऊंचा है। मैंने कहा yes, it's a Bible standard, ये मेरा नहीं है ना, बाइबल का है सिस्टर। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, यूट्यूब पे किसको सुनते हो, किस तरह की प्रीचिंग सुनते हो? क्यों आपको कभी कभी यहां से आने वाला वचन कम इफेक्टिव लगता है, लेकिन यहां से जाने के बाद ओ ये पास्टर, क्योंकि जानते हो उस पास्टर को आपकी लाइफ नहीं पता है, वो तो वहां से बोलता है, आपके पास्टर को आपकी लाइफ पता है, इसलिए वो स्ट्रेट आपको बोलता है। घर के पास्टर को बहुत कम लोग पसंद करते हैं, लेकिन बाहर के पास्टर को सब पसंद करते हैं। ब्रदर आज लाइव आने वाले हैं ये पास्टर, अच्छा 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 अच्छा, वेरी गुड। जानते हो आप क्यों दूसरों को पसंद करते हो बहुत ज्यादा? घरू कलीसिया का पास्टर इतना अच्छा क्यों नहीं लगता? क्योंकि घरू पास्टर की कलीसिया में इसको सब पता है, उसको पता है आपकी लाइफ क्या है, आप कितने बड़े एक्टर हो, कितनी बड़ी एक्टिंग करते हो यहां पर बैठ के, कितना जोर जोर से हालेलुया बोलते हो, लेकिन घर के अंदर गालियां निकालते हो। उसको पता है आपकी लाइफ। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप जितने भी लोग यहां देख रहे हो, सुनिए, न इस पुलपिट से कभी वर्ल्डलीनेस प्रीच हुई है, न कभी इस पुलपिट से वर्ल्डलीनेस प्रीच होगी। प्रभु के जीवन की सौगंध खा के कहता हूं, कसम खाना मना है ना, लेकिन बाइबल यह भी कहती है कसम खा तो पूरी कर। प्रभु के जीवन की सौगंध खा के कहता हूं, इस पुलपिट से अगर मुझे कुछ हो भी जाए ना, तो भी मैं इस पुलपिट से यीशु का प्रचार करना कभी बंद नहीं करूंगा। I will preach Jesus, his life. मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप जानते हो कुछ लोगों को सुनने के बाद आप ठंडे, कितने लोगों ने यह वचन पढ़ा है in book of Daniel, वह प्रभु के मंदिर में होम बलि को बंद कर देगा। पढ़ा है आपने? घर जाना, 11 चैप्टर पढ़ना, वह पवित्र स्थान में होने वाले होम बलि को बंद कर देगा। कुछ प्रचारक ऐसे होते हैं जिन्होंने सिखाया ही नहीं है अपनी कलीसिया को कि प्रभु के पीछे चलने के लिए बलिदान होना पड़ता है। कितने लोगों ने यह वचन पढ़ा? यीशु ने कहा यदि कोई मेरे पीछे आना चाहता है तो वो अपना इनकार करे। एटलीस्ट वो ये कह रहा था, वो एवरीडे अपना कुछ बलिदान करे। मैं आप में से हर एक से पूछना चाहता हूं, इस चर्च के बाद अगर आप किसी को यूट्यूब पे सुनते हो, शेयर करते हो, कुछ भी करते हो, वो कौन है और वो आपको क्या सिखा रहा है? कहीं वो आपके बीच में अलग यीशु, अलग आत्मा और अलग सुसमाचार तो प्रचार नहीं कर रहा? कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये कलीसिया आपको सिखा रही है यीशु के पीछे चलना, और यहां से जाने के बाद आप इतने लोगों को सुनते हो कि आपको पता ही नहीं है एक्चुअली कि आपको जाना कहां है। मैंने कुछ लोग को देखा है, हजार लोगों को सुनते हैं और उनसे कंफ्यूज्ड कोई व्यक्ति नहीं रहता है। हर व्यक्ति अपने अपने हिसाब से बता रहा है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, यही वो प्रचार होगा जिसके वजह से बाइबल बताती है उन दिनों में अदन में सांप आया और इन दिनों में एक ऐसा प्रचारक आके खड़ा हो गया जो आपको वो दे रहा है जो आपको चाहिए। कभी आपने सोचा है कई बार आपको कलीसिया में आने का मन क्यों नहीं करता? कई बार आपको ऐसा क्यों लगता है आज घर में ही बैठे, छोड़ना मम्मी, छोड़ना डैडी, आज घर पे बैठते हैं। जानते हो क्यों? क्योंकि तुमको पता है ये कलीसिया वो नहीं कहेगी जो हम चाहते हैं, ये वो कहेगी जो खुदा चाहता है। और मैं आपको सच कहता हूं, परमेश्वर का वचन स्वीकार करना अपने आप में एक चैलेंज है, अपने आप में। आप जानते हो मैं किस कलीसिया को ज्वाइन करूं? अगर आज मैं एक पास्टर नहीं होता, मैं आपको सच कहता हूं, मुझे पता चलता जॉन वेस्ली ने चर्च खोली है, मुझे पता चलता विगिल्सवर्थ ने चर्च खोली है, मुझे पता चलता विलियम बूथ ने चर्च खोली है, मैं आपको सच कहता हूं, मैं 7 समुंदर लांघ के उनकी चर्च को ज्वाइन करता। जानते हो क्यों?
मैं आपसे पूछना चाहता हूं, कितने लोग हैं जो इस तरह का प्रचार पसंद करते हैं? मैं आपको एक, प्लीज खोलिए मत, सिर्फ यहां देखिए ब्रदर, एक वर्ड लगाइए फास्ट, मत्ती 26:30, प्लीज आप यहां देखिए, कोई भी डिस्ट्रैक्ट ना हो, बात में आप ले जाना। मैं पूछता हूं आपसे, कितने लोग इस तरह के संदेश को पसंद करते हैं? फिर वह भजन गाकर जैतून के पहाड़ पर गया, उसे रोटी ली, उसे तोड़ी, उसे पता है जैसे रोटी तोड़ रहा हूं वैसे अब मुझे तोड़ने वाले हैं। उसने भजन गाया। सोचो आपको कॉल आए डॉक्टर की तरफ से, आपको कैंसर है, अपना रिपोर्ट लेके जाइए, आप गीत गाते हुए जाएंगे? जिसने आकाश बनाया, जिसने पृथ्वी बनाई, वो यहोवा मेरे संग संग है। इस तरह का जीवन जो कहे वो कलीसिया सही होती है। वो मरने वाला था और लिखा है वे भजन गा रहे थे। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं, सोचो आप फेल हो गए हो, आपके डैडी आपके साथ स्कूटर पे बैठे हैं, आप रिपोर्ट कार्ड लेने जा रहे हो, आपको पता है आप फेल हुए हो, आप गीत गाओगे? वो मरने से पहले गीत गा रहा था। टेल मी, इंटरव्यू पे जाते हो ना बहुत लोग, मेरे को जॉब नहीं मिला, मेरे को नौकरी नहीं मिली ब्रदर, रिजेक्ट कर दिया, गीत गाता है तू? फेल होने के बाद निकल के ऐसा कह सकता है, जिसने आकाश बनाया, जिसने पृथ्वी बनाई, वो अब भी मेरे साथ है। We want this type of life in Christ. परमेश्वर ने आपका खुदा इस तरह जीता था। उसे पता था 5 मिनट के बाद, 10 मिनट के बाद मैं किसी के हाथ में रहूंगा, मुझे दाढ़ी से खींचेंगे, मारेंगे, पीटेंगे, कूटेंगे, गालियां देंगे, थूकेंगे। कभी किसी थूका है आप पे? अरे गाड़ी चलाते हो, कोई बाजू में थूक देता है, थोड़े छींटे क्या लगे उसको मारने चले जाते हो। आप गाड़ी चलाते हो ना, कई बार कोई ऐसे गुटखा खा के, टोबैको खा के थूकता है, कुछ छींटे क्या लगते हैं आपको, आपको मन करता है इसका मर्डर कर दूं। होता है नहीं होता है? कितने लोग हैं जो पीछे पीछे गए हैं उनके, ए गाड़ी रुका रे, तू थूका कैसे, नीचे उतर, क्या समझा? आज मखोटा उतारना है कुछ लोगों का जो अपने आप को स्पिरिचुअल समझते हैं। सारा दिन कुड़कुड़ाएंगे, ये नहीं है वो नहीं है। वो भजन गा रहा था। And after a song of praise to God, they went out on the Mount of Olives. वो भजन गा रहे थे। आप जानते हो परमेश्वर आपको इस तरह की जिंदगी देना चाहता है। चलिए बंद करने से पहले एक सवाल पूछता हूं आपसे।
जब सिलास और पौलुस जेल में गए, अंदर गए, तो वो क्या कर रहे थे? बरोबर बताइए, वहां पर दरोगा ने आके क्या पूछा? यस बेटा, उद्धार पाने के लिए। ये सवाल उनके मन में कैसे आया? आप जानते हैं, इन लोगों ने देखा ये जेल में आराधना कर रहे हैं, ये बंधे हुए लोग हैं, इनसे फ्रीडम तो कोई लग ही नहीं रहा है, इनसे फ्री तो हमें भी ऐसी जिंदगी चाहिए। उसके बाद जाके पूछते हैं ऐसा लाइफ पाने के लिए हम क्या करें? Believe in Lord Jesus Christ, उस पर विश्वास करो। वो कहते हैं, वो सोच रहे थे ये कैदी हैं, हम कैदी लग रहे हैं, <laughs> ये इतने फ्री लगे पड़े हैं, इतने आजाद लोग हैं। वो देख रहा था ये गीत गा रहे हैं, इनके हाथ में कोई भी इंस्ट्रूमेंट नहीं था, ना गिटार थी, ना कैंगो था, ना कुछ भी नहीं था, इनके हाथ में जंजीरें थी। यीशु नाम की जय जय हो, वो जंजीरों से गीत गा रहे थे। वो बोल रहे थे यार ये कह दिए कि हम कह दिए, इतनी फ्रीडम है इन लोगों के पास, चलो इनसे पूछते हैं ये लाइफ इन्हें कैसे मिली। और जाके कहते हैं महाशय हमें बताइए ये उद्धार, ये आजादी पाने के लिए हम क्या करें। पौलुस कहता है विश्वास करो कि वह खुदावंद का बेटा है और तुम बचाए जाओगे, तुम उद्धार पाओगे। Come on, give a big hand for the Lord. Yeah, come on. 2 हफ्ते पहले एक बहन ने कॉल किया, बस मैं 2 मिनट में पूरा करूंगा। बोला भैया मेरे साथ एक बीमार व्यक्ति आ रहा है आज। मैंने बोला तो आज आप उसे इंकरेज करना, मैं जानती हूं आप हारून हो, उसे वैसा खुदा बना के दो जैसा उसको चाहिए। मैंने कहा लेकर आओ, यस लेकर आओ। <laughs> And I preach repentance. और आप बिलीव करेंगे, जब वो बंदा यहां से जा रहा था उसने मुझे क्या कहा, brother I feel much better, मैं बहुत ठीक फील कर रहा हूं आज। लिसन, प्रभु मुझे बता रहा है, प्रभु मुझे बता रहा है, प्रभु ने मेरे को दिखाया, प्रभु ने मेरे को शो किया। कई बार ये लैंग्वेज यूज करने वाले इनको ये भी नहीं पता चलता कि एक्चुअली खुदा नहीं बता रहा है, they are smart. अब आप मुझे बताइए, एक बहन यहां पर ऐसे बैठी हुई है, यहां पर कोई है डिप्रेशन में? हाँ मैं ही हूं। कोई और बैठा और कोई है कहां पर ऐसा? मैं ही तो बैठी हूं। You know, so clever human ideas को गिफ्ट ऑफ गॉड कहते हैं कुछ लोग। मैं I was in अंधेरी एक चर्च में सब यंग गर्ल्स बैठी थी और दो स्पीकर थे, एक मैं एक दूसरा। तो वो लड़का एक्चुअली ये बात नहीं जानता था कि मैं थोड़ा स्पिरिचुअली मैच्योर हूं। तो वहां पर खड़ा होकर बोलता है, कोई है यहां, कोई है जिसको पेट में दर्द है? मैं सब उसकी नौटंकियां देख रहा था। मैंने बोला तू पूरा कर, मैं फिर शुरू करता हूं। <laughs> कोई है यहां पर, कोई है? मैंने कहा यस ब्रदर, नाम भी बताएंगे उसका भी। और मुझे देख रहा था। मैंने कहा यीशु ने ऐसा नहीं कहा, पेड़ पे कोई है, पेड़ पे कोई है। जीसस ने जकई नीचे उतर। उसने हमें अपना नाम लेकर बुलाया है। उसने ये टुक्का प्रोफेसीज नहीं की है। कोई है, कोई है, अरे कौन है बताना। आप जानते हो बाइबल के अंदर प्रॉफिट्स किसको कहा गया था? कितने लोग ये बात जानते हैं? प्रभु ने कहा था नीनवे पलट दिया जाएगा, पर वो पलट दिया गया। याद रखना, जब परमेश्वर आप पे रिवील करे कि मैं यहां पर कुछ खत्म करने वाला हूं, तो सिर्फ आपको यह नहीं कहना है कि जाओ वो खत्म करने वाला है। आपको यह कहना चाहिए ब्रदर वो खत्म कर सकता है, रिपेंट करो, वो बचाएगा। बाइबल की प्रोफेसीज इंसान के रिपेंटेंस के बाद चेंज भी होती थी। याद रखना इस चीज को हमेशा। जब बाइबल प्रचार करती है, जब प्रोफेसी होती थी तो उसे प्रोफेसी नहीं होती थी, खुदा उसे बदलता था जब लोग अपना मन फिराते थे। आप में से हर एक को कहना चाहता हूं आज, don't listen the preachers. उन लोगों को मत सुनो जो सिर्फ आपको वो सुनाना चाहते हैं जो आपके कानों को अच्छा लगे।